हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा 10 के गणित का chapter number 12 surface area and volume, जिसे हिंदी में कहते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन को लेकर उपस्थित हुए हैं। तो इसकी प्रश्नावली है 12.2। तो इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आज हम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर है 8। एक बर्तन उल्टे शंकु के आकार का है। शंकु कैसा है? उल्टा है। तो किस तरह का है? इस तरह का शंकु बना हुआ है, उल्टा हुआ, इस तरह का वो बर्तन है। अब कहा गया है इसकी ऊंचाई है 8 सेंटीमीटर, मींस h, ऊंचाई को h से प्रदर्शित करते हैं। यह हमें दे रखा है 8 सेंटीमीटर। और क्या दिया है? इसके ऊपरी सिरे जो कि खुला हुआ है कि उसकी त्रिज्या है 5 सेंटीमीटर। तो त्रिज्या कितनी है, इसको r से प्रदर्शित करते हैं। ये हमें दे रखी है 5 सेंटीमीटर, मींस ये त्रिज्या 5 सेंटीमीटर दी हुई है और इसकी ऊंचाई यहां से लेकर के यहां तक ये ऊंचाई हमें दे रखी है कितनी? 8 सेंटीमीटर। अब कहा है यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब तक इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक 0.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है, तो इसमें कुछ गोलियां डाली जा रही हैं। तो यहां पर गोलियों की त्रिज्या, गोलियों की त्रिज्या कितनी दे रखी है? 0.5 सेंटीमीटर, इतना सेंटीमीटर है। इस बर्तन में डाली जाती हैं। इसमें से भरे हुए पानी का 1/4 भाग बाहर निकल जाता है। तो जितना भी इसमें पानी भरा हुआ है, ये सारा का सारा पानी से इस तरह से भरा हुआ है। जब ये भरा हुआ है तो इसमें गोली जब डाली जा रही है तो 1/4 हिस्सा इसका बाहर निकल जाता है पानी का। तो बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमसे गोलियों की संख्या पूछी गई है। तो मान लेते हैं इसकी ऊंचाई को कैपिटल एच, इसकी त्रिज्या को कैपिटल आर और इसकी त्रिज्या को स्मॉल are मान लिया। तब माना कुल गोलियां या गोलियों की संख्या कितनी है? एन है। अभी हमने एन सपोज कर लिया है। तब प्रश्न अनुसार इस बर्तन में से कितना पानी बाहर निकला है? 1/4। मींस इस बर्तन में जो पानी है तो पानी का आयतन क्या होगा? जितना इस बर्तन का आयतन होगा। मींस बर्तन का आयतन का 1/4 हिस्सा वो बाहर निकल रहा है, तो 1/4 हिस्सा किसके बराबर है? उन गोलियों के आयतन के बराबर, गोलियों के आयतन के बराबर। और ये गोलियां कितनी हैं? एन गोली, तो एन गोलियों के आयतन के बराबर है। तो ये कितना मिल जाएगा? 1/4। बर्तन का आयतन कितना होता है? इसका आयतन होता है शंकु का 1/3 पाई are square H. क्योंकि हमने इसमें आर, इसकी त्रिज्या को कैपिटल आर माना है तो यहां पर कैपिटल आर और एच कैपिटल एच माना है तो ये कैपिटल एच। एन गोलियों का आयतन, तो एन एक गोली का आयतन कितना होता है? 4/3 पाई और आर की घात 3। तो यहां से 1/3 पाई, 3 से 3 ये कैंसिल और पाई से पाई कैंसिल, ये कैंसिल हो गया। क्या मिलेगा यहां से? 1/4 और ये कैपिटल आर स्क्वायर, are कितना है 5, इसका वर्ग है, इंटू एच, कैपिटल एच ये हमें दे रखा है कितना 8, बराबर एन गुणा 4 ऐसा का ऐसा ही, स्मॉल are ये हमें कितना दे रखा है 0.5, तो 3 घात है तो इसे 3 बार लिख लेते हैं। अब क्या किया, यह इसके बटे में 1 किया और पॉइंट हटाकर 1 0 बढ़ा लिया। अब 5 दूनी 10, 5 दूनी 10, 5 दूनी 10, तो ये कितना मिल जाएगा 2 दूनी 4, 4 से 4 ये कैंसिल हो गया, 1 2 बचा है, ये इधर 4 दूनी 8, तो ये 2 कहां आ जाएगा इधर गुणा में, तो ये मिल जाएगा 5 का वर्ग इंटू 2 और ये 2 गुणा में आ जाएगा बराबर, इधर बचा है केवल n, तो n बराबर कितना हो जाएगा 5 का वर्ग 25, 25 दूनी 50 दूनी 100, ये वैल्यू आ गई 100। अतः जो गोलियों की संख्या है वो कितनी हो जाएगी 100। गोलियों की संख्या बराबर 100, और यही इसका आंसर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, दिया है ऊंचाई 220 सेंटीमीटर तथा आधार व्यास 24 सेंटीमीटर वाले बेलन जिस पर ऊंचाई 60 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक अन्य बेलन अध्यारोपित है। तो यहां पर एक स्तंभ है जो कि इस तरह का है, एक बेलनाकार ये वाला भाग, इसके ऊपर एक और इस तरह का बेलन बना हुआ है जिसमें कहा गया है जो बड़ा वाला है इसका 220 सेंटीमीटर ऊंचाई है और इसका आधार व्यास, पूरा व्यास दे रखा है कितना, 24 सेंटीमीटर। तो त्रिज्या इसकी आधी होती है, कितनी हो जाएगी ये 12 सेंटीमीटर। अब ऊपर इसके जो दूसरा बेलन है उसकी ऊंचाई दे रखी है 60 सेंटीमीटर, ये 60 सेंटीमीटर है और इसकी जो त्रिज्या है वो 8 सेंटीमीटर, त्रिज्या ये 8 सेंटीमीटर ही दे रखी है। तब क्या क्या दे रखा है हमें, स्तंभ में छोटे बेलन की त्रिज्या, ये स्मॉल are मान लेते हैं, स्मॉल are दे रखी है कितनी, 8 सेंटीमीटर व ऊंचाई इसे स्मॉल एच मान लेते हैं, ये हमें दे रखा है 60 सेंटीमीटर। तथा जो बड़ा वाला बेलन है, बड़ा वाला बेलन है, इसकी त्रिज्या, इसे मान लिया त्रिज्या कैपिटल आर है, तो वो हमें व्यास दे रखा है 24 सेंटीमीटर, त्रिज्या हो गई आधी 12 सेंटीमीटर, और ऊंचाई मान लिया ये कैपिटल एच है तो वो कितना है 220 सेंटीमीटर। तब इस स्तंभ का आयतन, स्तंभ का आयतन कितना हो जाएगा, दोनों बेलनों के आयतन का योग, दोनों बेलनों के आयतनों का योग।
तब पहले छोटे वाले बेलन का आयतन, फार्मूला वही रहेगा पाई are square H, इसका भी पाई are square H. क्योंकि त्रिज्याएं और ऊंचाइयां अलग अलग हैं तो हमने ये एक को कैपिटल मान लिया है और एक को स्मॉल मान लिया है। तो पाई यहां से कॉमन ले लिया, ये रह गया are square H, यहां से भी कैपिटल आर स्क्वायर और कैपिटल एच। पाई की वैल्यू हमें दे रखी है 3.14, स्मॉल are ये 8 है तो 8 का वर्ग, एच 60 है 60 रख दिया, प्लस स्मॉल सॉरी कैपिटल R ये है 12 है तो 12 का वर्ग इंटू कैपिटल एच ये दे रखा है 220, 220। सॉल्व करने पर 3.14, ये 8 का वर्ग 64 गुणा 60 प्लस 12 का वर्ग 144 गुणा 220, तो 3.14 ये गुणा कराएंगे, 6 चौके 24 के 4, 6 6 36 और 2 हासिल के 36 और 2 38, प्लस इधर भी 0 ऐसा कैसा ही, 22 चौके 88 के 8 हासिल लगे 8, 22 चौके 88, 88 और 8 96 हासिल लगे 9, 22 एकम 22, 22 और 9 कितने हो गए 31। ऐड कर लेंगे 3.14, तो 0 और 0 0, इधर 4 और 8 12, 6 8 14 और 1 हासिल का 15, 1 और 3 4 और 1 हासिल का 5 और 3 ऐसे के ऐसे ही, तो ये मिल गया 35 520। अब ये क्या निकल के आ गया आयतन। हमसे पूछा है स्तंभ का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, तो स्तंभ का द्रव्यमान, द्रव्यमान बराबर होता है घनत्व गुणा आयतन, सॉरी हाँ घनत्व गुणा आयतन। अब आयतन तो हमने निकाल लिया है, घनत्व तो उसमें दे रखा है एक घन सेंटीमीटर लोहे का द्रव्यमान दे रखा है 8 ग्राम, मतलब घनत्व हो गया 8 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। आयतन वो हमने निकाला है कितना 3.14 गुणा 35,520, 35,520 इतना। और घन सेंटीमीटर, तो घन सेंटीमीटर से घन सेंटीमीटर कैंसिल, ये गुणा करा लेते हैं, पहले इसकी गुणा करा लेंगे 3.14 ऐसा का ऐसा ही, 8 की 0 से 0, 8 दूनी 16 के 6 हासिल लगा 1, 8 पंजे 40 और 1 41 हासिल लगा 4, 8 पंजे 40 और 4 44 हासिल के 4, 8 तिया 24 और 4 28, 8 दूनी 16 के 6, 8 पंजे 40 और 1 41, 8 पंजे 40 और 4 44, 8 तिया 24 और 4 28, ठीक है, इतना आ गया। ये क्या आ रहा है ग्राम, इनकी भी गुणा करा लेते हैं, तो इधर 28 41 60 गुणा किससे करानी है 3.14 की, तो 0 4 छक्के 24 के 4 हासिल 2, 4 एकम 4 और 2 6, 4 चौके 16 के 6 हासिल लगा 1, 4 अट्ठे 32, 32 और 2 32 और 1 33 हासिल 3, 4 दूनी 8 और 3 11 है। एक से गुणा कराएंगे तो ये ऐसा कैसा ही 1 0 6 1 4 8 और 2, 3 से गुणा कराएंगे तो 0 ऐसा कैसा ही 3 छक्के 18 के 8, 3 एकम 3 और 1 हासिल का हो गया 4, 3 चौके 12 के 2 हासिल 1, 3 अट्ठे 24 और 1 25 हासिल के 2, 3 दूनी 6, 6 और 2 हासिल के 8, 0 4 6 6 12, 6 1 7, 1 हासिल का 8, 8 8 16 का 6 हासिल लगा 1, और ये 4 3 12 हासिल का 1, और यहां पर 8 2 10 और 1 हासिल का 12, और ये कितना हो जाएगा 5 2 7 और 1 8 और 1 हासिल का 9 और ये 8, ये आ गया 8 9 2 2 6 2 4 0, 2 के बाद दशमलव है, 2 के बाद दशमलव लगा दिया, ये हो गया ग्राम में। इसे किलोग्राम में चेंज कर लेते हैं। किलोग्राम में चेंज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 1000 से भाग देना पड़ेगा। तो 892 262.4 बटे 1000, ये किसमें चेंज हो जाएगा अब किलोग्राम में। तो किलोग्राम जब 1000 से भाग देंगे तो 3 जीरो है, 3 जीरो हटाएंगे तो ये पॉइंट कहां आ जाएगा, 3 नंबर पहले, तो ये मिल जाएगा 892.26 इतना किलोग्राम आंसर। ये आ गया द्रव्यमान।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चंस के साथ में उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।